हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं Eklavya स्नातक और इस वाली video में हम देखने वाले हैं BHIC 134, जिसका यूनिट नंबर 9 है और नाम है 19वीं शताब्दी में सामाजिक धार्मिक आंदोलन। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। आपका यूनिट नंबर जो 8 है यहाँ तक कंप्लीट हो चुका है। यूनिट नंबर जो 9 है इस video में कंप्लीट हो जाएगा। सबसे पहले हम यहाँ पर परिचय की बात कर लेते हैं और देखते हैं कि इसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसमें जो है यहाँ पर सबसे पहले हमारे सामने है, देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी ने कभी भी भारत के धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं किया। ठीक है, और हस्तक्षेप करने का उन्होंने क्या है कभी भी प्रयास इसलिए नहीं किया क्योंकि इसके दो कारण हैं। पहला कारण यह है कि वो उनके राजनीतिक हित से जुड़ा हुआ था। ठीक है, होते क्या थे, जो भी धार्मिक जगह हुआ करती थी जहाँ पर बहुत सारे लोग हुआ करते थे, इकट्ठे होते थे, वहाँ पर क्या है कि इनको कुछ ऐसी चीज़ नहीं करनी होती थी कि जिससे क्या है लोग इस पर आक-, आक्रमण कर दे या विद्रोह कर दे या एक साथ नाराज़ हो जाए। ठीक है, ये उनसे थोड़ा अच्छा संबंध बना के रखते थे। प्लस में आपको पता है कि जो भारत में अगर किसी एक संगठन पे, एक धर्म पे, ठीक है, धार्मिक मामलों पे बात होती है तो वहाँ पर क्या है एकता जो है वो ज़्यादा आ जाती है। ठीक है, तो इसी कारण से अगर होता क्या है कि अंग्रेज़ सब इस तरीके का प्रयास करते तो वहाँ पर क्या है उनको मुसीबत झेलनी पड़ सकती थी, इसलिए उन्होंने यहाँ पर क्या है धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं किया। दूसरी बात क्या है कि भारतीय समाज को पुनर्जीवन, पुनर्जीवन जो प्रदान करने का काम है वो भारतीय सामाजिक एवं धार्मिक सुधारकों ने और सुधारवादी ने किया। यहाँ पर इस चैप्टर में हम ये पढ़ने वाले हैं, कुछ क्या थे समाज सुधारक थे। ठीक है, उन्होंने अलग-अलग क्षेत्र में अपना जो है अलग-अलग योगदान दिया। जैसे कि समाज में पहले क्या था, आप समझ सकते हो कि कुछ ऐसी चीज़ें थी पुराने समय की जो कि अच्छी नहीं थी। ठीक है, सती प्रथा हो गया, बाल विवाह हो गया, इस टाइप की चीज़ें, तो उसको किसने हटाया, क्या चुनौतियाँ आई, ये सारी जो चीज़ें हम यहाँ पर जो है पढ़ने वाले हैं इस यूनिट में। ठीक है, यहाँ पर देखिए सुधारों की पद्धति और विस्तार क्षेत्र, इसमें देखते हैं क्या बताया गया है। अगर हम बात करें 19वीं शताब्दी की, तो 19वीं शताब्दी के सुधार आंदोलन केवल धार्मिक आंदोलन नहीं बल्कि सामाजिक आंदोलन भी थे। ठीक है, जैसे अगर हम बात करें बंगाल के राजा राम मोहन राय, इनका नाम आपने सुना होगा, इनका जो है सती प्रथा में काफ़ी योगदान था उसमें हटाने का इनका। ठीक है, तो बंगाल के राजा राम मोहन राय, महाराष्ट्र के गोपाल हरि देशमुख और आंध्र के वीरेशलिंगम जैसे सुधारकों ने क्या किया, धार्मिक और सामाजिक समस्याओं में क्या है उन्होंने क्या है सुधार करने की कोशिश की। ठीक है, इन सब चीज़ों में इनका, जैसे कि अगर हम बात करें कि किस प्रकार के मुद्दे इन्होंने उठाए, तो जाति प्रथा, ठीक है, छुआछूत, इन सब चीज़ों के विरोध में थे ये। ठीक है, और सती प्रथा के बारे में, सती प्रथा आपको पता होगा क्या होता है। सती प्रथा होता है जैसे कि पुराने समय में क्या होता था कि अगर पति पत्नी है, उसमें से अगर मान के चलो कि पत्नी पति मर जाता है तो पत्नी को उसके साथ ज़िंदा जला दिया जाता था, चाहे पत्नी की मर्जी हो या हो, हो या ना हो, ठीक है। कुछ केस में क्या होता था कि पत्नी की मर्जी होती भी थी, मतलब सहमति भी होती थी, कुछ में उसकी सहमति नहीं भी होती थी, ठीक है। तो फिर भी उनको क्या है, जला दिया जाता था। तो सती प्रथा, शिशु हत्या हो गई, ठीक है, छोटे छोटे बच्चों को जो है आ, उनको मार देना, ठीक है। बाल विवाह मतलब कि बचपन में शादी करा देना, ठीक है। विधवा विवाह एवं बालिका शिक्षा को समर्थन देना, यानी कि विधवा विवाह को क्या है, समर्थन देते थे। जैसे कि मान के चलो कि कोई शादी शुदा लोग है, ठीक है, उसमें से क्या है कि उसका पति मर गया, तो अब जो औरत है वो क्या है, वो विधवा हो गई। तो पहले के समय क्या होता था कि उसको पूरी ज़िंदगी वैसे ही रहना पड़ता था, दूसरी शादी नहीं करनी होती थी। लेकिन क्या है यहाँ पर आ, कि आ, उसकी शादी होनी चाहिए, क्योंकि मान के चलो अगर आ, किसी लड़की की उम्र बहुत कम है और उसके पति का देहांत हो गया, तो उसे पूरी ज़िंदगी जो है आ, वो नहीं करना, मतलब कि विधवा नहीं रहना, उसकी शादी कर सकते हैं, ऐसा रूल होना चाहिए था, ठीक है। तो उस समय में ऐसा नहीं था, तो उस चीज़ों को समर्थन देते थे कि विधवा भी विवाह कर सके। उसके बाद बालिका शिक्षा, जैसे कि आपको पता है कि पुराने समय में क्या होता था कि लड़कियों को पढ़ने का अधिकार नहीं था, बुरा मानते थे, तो इन सभी चीज़ों के विधवा विवाह, बालिका शिक्षा इसके समर्थन में, बाकी यहाँ पर जो इन सभी चीज़ों के विरोध में। आधुनिक शिक्षा का जो है वो समर्थन किया जाता था कि पढ़ाई करना क्या है, इम्पोर्टेंट है, ये सारी चीज़ें। आंतरिक सुधार की अगर हम बात करें यहाँ पर, तो प्रसिद्ध थे, प्रसिद्ध समाज सुधारक की बात जो हम करते हैं यहाँ पर, तो राजा राम मोहन राय की बात आती है। इन्होंने क्या किया था, समाज के अंदर जो बहुत सारे सुधार हैं उनके ऊपर बल दिया था, और इनके सभी के अलग अलग योगदान थे। जैसे राजा राम मोहन राय का मैंने आपको बताया था कि सती प्रथा के खिलाफ था, ठीक है, सती प्रथा को हटाना चाहते थे ये कि ऐसा कोई रूल ना हो आ, कि अगर पति मर जाए तो पत्नी को साथ में जलाया जाए, ऐसा कोई रूल ना हो, ये चाहते थे, ठीक है। और विद्यासागर का विधवा के ऊपर, विद्यासागर का विधवा के ऊपर था, जैसे विधवा विवाह को समर्थन देना, ठीक है, ये चाहते थे कि विधवा भी विवाह कर सके, ऐसा रूल्स होना चाहिए। बी बी एन मालाबारी, इनका क्या था, इनका था शादी विवाह की न्यूनतम आयु को बढ़ाना, ठीक है। उस समय क्या होता था आपको पता है कि लड़कियों की जो शादी है वो बहुत कम उम्र में कर दी जाती थी, ठीक है। बहुत कम उम्र का क्या मतलब है, सोलह साल, पंद्रह साल, ठीक है। और बाल विवाह क्या, बाल विवाह तो बहुत ही बचपन में ही कर दी जाती थी। तो उस समय की चाहते थे कि शादी की आयु बढ़ाए लड़कियों की, क्योंकि बहुत जल्दी शादी ना करे, ठीक है, क्योंकि उस समय तक क्या होता है कि वो डेवलप नहीं होती है, ठीक है, फिर कई प्रकार की बीमारियाँ हो सकती है, बहुत सारी चीज़ें हो सकती है। तो इनका वो योगदान था। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कानून द्वारा सुधार, मतलब कि कानून से क्या रिलेटेड था, क्या सुधार कानून द्वारा हुआ है, ये सारी चीज़ें देखते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर इसके अंदर कानूनी हस्तक्षेप द्वारा, ठीक है, कानूनी जो हस्तक्षेप है, जैसे कि मैंने अभी आपको शुरुआत में बताया था कि धर्म से रिलेटेड कोई हस्तक्षेप वो नहीं करते थे, लेकिन यहाँ पर क्या है कि अगर उस समय के जो राजा महाराजा थे या मान के चलो जो बड़े थे, तो अगर वो कानून से किसी प्रकार की डिमांड करते थे तो कानून वहाँ पर क्या विचार करता था, ठीक है। सुधारों को लागू किया जाता था, जैसे कि बंगाल के केशव चंद्र सेन, महाराष्ट्र के महादेव गोविंद रानाडे तथा आंध्र प्रदेश के वीरेशलिंगम कानून द्वारा सुधार के पक्ष में थे। ये चाहते थे कि हम बोलेंगे, प्लस में क्या है कानून भी बोले, ठीक है। उस समय में जो भी सत्ता थी जैसे कि ब्रिटिश सरकार, तो अगर वो बोले तो ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ेगा, ऐसा कुछ मानते थे ये। इसलिए इन्होंने ब्रिटिश सरकार से भी बोला कि विधवा विवाह प्लस में कानूनी विवाह, ठीक है, तथा अन्य विवाह जो भी विवाह उस समय में होते थे उन उसमें आयु बढ़ाने जैसे सुधारों को किया जाए। उन्होंने कानून से इस चीज़ की मांग की, ठीक है। तो ये सारी बातें थी। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम बात करते हैं सामाजिक कार्यों के माध्यम से सुधार, यानी सामाजिक कार्य भी किए जिससे क्या है कि सुधार हो सके। तो यहाँ पर देखते हैं क्या बातचीत थी। सामाजिक कार्यों के माध्यम से सामाजिक सुधार करना एक अच्छा कार्य था, ठीक है। अगर समाज के अंदर ही मिलजुल के, आप समझ रहे हो, देखो ये सब जो मुद्दे होते हैं बहुत सेंसिटिव होते हैं, ठीक है। मान के चलिए कि कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस बहुत पुराने समय से चली आ रही है, ठीक है, और उसे क्या है हटाना है या उसे कम करना है, तो इसमें क्या होता है बहुत सारे जो लोग होते हैं जो पुरानी चीज़ों को मानते हैं तो वो एकदम से गुस्से में आ जाते हैं, ठीक है। तो उसके लिए समाज से मिलकर, समाज से बात कर कर, जागरूकता फैलाकर, थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे तो वो चीज़ें थोड़ी ठीक होती है। एकदम से जो है नया कानून ले आना, उनके ऊपर थोप देना, तो इससे क्या है लोग क्रोधित हो जाते हैं। तो ये एक अच्छा कार्य था। उदाहरण के लिए अगर हम बात करें यहाँ पर तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर की गणना महान समाज सुधारकों में की जाती है। उन्होंने अपने प्रयासों से 1856 में विधवा पुनर्विवाह कानून बनाया, ठीक है, यानी कि विधवा सब जो थी उनका पुनर्विवाह कराया जा सके ऐसा कानून उन्होंने बनाया। इन सब प्रयासों के बाद भी वह सिर्फ कुछ एक विधवा विवाह की पुनर्विवाह करवा पाए, यानी कि इतना सब करने के बाद भी इन्होंने बहुत ज़्यादा चीज़ें की, उसके बाद भी क्या है कि बहुत ही कम, ठीक है, बहुत ही कम विधवा ऐसी थी जिनका जो है विवाह ये दोबारा से करवा पाए, ठीक है, क्योंकि उस समय मुश्किल होता था दोस्तों बहुत ज़्यादा है, ठीक है। लोग सब जो है वो नहीं मानते थे, आ, लोग सब नहीं मानते थे, लोग गुस्सा कर देते थे, तो चीज़ों को बदलने में, परिवर्तन होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता था। लेकिन इन्होंने शुरुआत करी, ये बहुत बड़ी बात है। जब इन्होंने शुरुआत की तो आप देख रहे हो कि अभी जो है ये सारी जो चीज़ें हैं ये हट चुकी है लगभग, ठीक है। तो वही बात है। यहाँ पर देखिए विश्व व्यापकतावाद, ये क्या है, ये कौन कौन से लोग थे, कैसे विचार रखते थे, यहाँ पर देखते हैं। विश्व व्यापकतावाद 19वीं शताब्दी की एक अन्य महत्वपूर्ण विचारधारा थी, ठीक है। तो ये एक विचारधारा थी, इस विचारधारा के अंतर्गत जो भी थे वो ईश्वर की एकता में विश्वास रखते थे, ठीक है। ये बोलते थे कि सभी जो भगवान हैं वो सबके सेम होते हैं, हमें सभी धर्मों को साथ में मिलकर रहना चाहिए, ऐसा इनका ये विश्वास रखते थे। सभी धर्मों के समाहित होकर एक होने पर बल देते थे ये सब। राम मोहन राय ने क्या किया, शुरू में ब्रह्मा समाज का विश्व धर्म के रूप में क्या है इन्होंने क्या है प्रदर्शित किया, ठीक है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये है, इनका मानना ये था कि सारे जो धर्म है वो एक साथ रहे, मिलकर रहे और एक ही है। तो व्यापकतावाद की ये विचारधारा थी। यहाँ पर हम देखते हैं प्रमुख सुधार आंदोलन, ठीक है, कि कौन-कौन से जो यहाँ पर जो है सुधार आंदोलन जो है वो सब किए गए, उनके बारे में हम जो यहाँ पर जो थोड़ी सी जो बात है वो कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, धार्मिक और सामाजिक सुधार आंदोलन का आरंभ। अगर हम बात करें धार्मिक सामाजिक सुधार की, तो इसकी जो शुरुआत है वो बंगाल में राम मोहन राय द्वारा की गई, ठीक है। इनका बहुत बड़ा योगदान है राम मोहन राय का, ठीक है, क्योंकि शुरुआत करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जब इन्होंने कोई एक मुद्दा उठा के शुरुआत की तो प्लस में क्या है, वहाँ पर बहुत सारे जो लोग हैं वो सब चीज़ों में जुड़ते गए। ऐसी पुरानी चीज़ों को जिससे क्या है कि नुकसान होता है, और तो उन सब चीज़ों को खोजते गए। बहुत सारे जो लोग हैं वो उभरे जिन्होंने इन सब चीज़ों को देखा कि ये चीज़ समाज में होनी चाहिए, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, और फिर उसके खिलाफ जो उन्होंने काम किया, ठीक है। तो शुरुआत इन्होंने की थी। उन्होंने 1814 में आत्मीय सभा की स्थापना की, जो बाद में ब्रह्मा समाज के नाम से जानी जाती है, ठीक है। देश के अन्य भागों भागों के कुछ मुख्य सुधार आंदोलन, ठीक है, जिसमें क्या है कि महाराष्ट्र की परमहंस मंडली और प्रार्थना समाज हो गया अपना, ठीक है। यहाँ पर हो गया पंजाब तथा उत्तर भारत की अगर हम बात करें अन्य भागों में तो आर्य समाज हो गया, आर्य समाज भी जो है फेमस, हिंदू समाज आदि, ये सारी चीज़ें जो है, तो ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पर जो है हुई राजा राम मोहन राय की वजह से, क्योंकि इन्होंने शुरुआत की थी। अब यहाँ पर हम बात करते हैं यहाँ पर दो जने की, जिसमें बात आया था देवेंद्र नाथ और केशव चंद्र। तो देवेंद्र नाथ जो है, देवेंद्र नाथ को आप जानते होंगे क्योंकि वो रविंद्रनाथ टैगोर के पिता थे, और रविंद्रनाथ टैगोर आपको पता ही है कितने जो है वो फेमस है। तो रविंद्रनाथ टैगोर के पिता थे देवेंद्रनाथ टैगोर। उन्होंने क्या किया, वो राम मोहन राय से बहुत ज़्यादा वो थे, मतलब कि इंस्पायर, तो उनके आदर्शों से प्रेरित थे वो बहुत ज़्यादा। तो उन्होंने क्या किया, अठारह सौ उनचालीस में तत्वबोधिनी सभा की स्थापना की उन्होंने भी। और उनका जो मुख्य उद्देश्य था वो भारत में ईसाई धर्म क्या हो रहा था दोस्तों उस समय बहुत ज़्यादा प्रगति में था, तो उन उनका उद्देश्य था भारत में ईसाई धर्म की तेज प्रगति का विरोध करना। प्लस में 1843 में देवेंद्र नाथ टैगोर ने ब्रह्मा समाज के विचारों को अपनाया और उसी वर्ष उन्होंने क्या है, ब्रह्मा समाज का पुनर्गठन किया, ठीक है। तो ये सारी जो चीज़ें इन्होंने की। केशव चंद्र सेन ब्रह्म समाज से जुड़े एक अन्य बुद्धिजीवी थे। ये भी क्या है, ये एक अलग बुद्धिमान व्यक्ति थे जो कि ब्रह्म समाज से जुड़े हुए थे, जिन्होंने क्या किया, नारी मुक्ति नारी मुक्ति प्रयासों पर बल दिया इन्होंने, ठीक है। नारी से संबंधित, औरतों से संबंधित जो चीज़ें थी जिन पर उनको बाधाएं थी, वो जो सारी चीज़ें थी उनके ऊपर इन्होंने क्या है, आ, बल दिया। अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं आर्य समाज की, ठीक है। अगर हम यहाँ पर बात करें स्वामी दयानंद सरस्वती उत्तरी भारत में सामाजिक और धार्मिक सुधार करने का प्रयास करते थे, ठीक है। स्वामी दयानंद सरस्वती जो थे वो क्या करते थे, भारत में सामाजिक और धार्मिक सुधार करने का उनको जो है बहुत ज़्यादा प्रयास था। उन्होंने क्या किया, 1875 में आर्य समाज की स्थापना की। प्लस में क्या है, उन्होंने वेद ग्रंथों का अध्ययन पर बल दिया। उन्होंने ये बोला कि जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो है वेद ग्रंथ पढ़ना, क्योंकि पुराने समय के जो हमारे ग्रंथ लिखे हुए हैं उसके अंदर बहुत ही ज़्यादा डीप नॉलेज है दोस्तों, ठीक है। हम लोग जो हम लोग में से ज़्यादातर लोग हैं जो ऐसे ग्रंथों को, प्राचीन ग्रंथों को नहीं पढ़ते हैं, लेकिन मैं आपको रियलिटी बता देता हूँ कि उसके अंदर बहुत ज़्यादा डीप नॉलेज और बहुत ज़्यादा रिसर्च करी हुई जो चीज़ें हैं वो होती है, ठीक है। आजकल के जो साइंटिस्ट बहुत सारे ऐसे हैं जो उन सभी ग्रंथों से चीज़ों को लेते हैं, ठीक है। उस समय की जो जड़ी बूटी की जो चीज़ें थी उसमें बहुत पुरानी पुरानी और बहुत जो है मुश्किल मुश्किल जो बीमारियाँ होती थी उनका भी इलाज उस समय के ग्रंथों में लिखा हुआ होता था। तो ये बिल्कुल सही बात है कि वेद ग्रंथों के अध्ययन पर ये बल देते थे और अंतर्जातीय विवाह और महिला शिक्षा पर पक्ष लेते थे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि अंतर्जातीय विवाह का क्या मतलब होता है, अंतर्जातीय का विवाह का मतलब होता है कि एक लड़का और एक लड़की, ठीक है, अलग-अलग धर्म से जो है आ, शादी कर सकते हैं। इस चीज़ पर वो फोकस लेते हैं। जैसे मान के चलो पहले समय में क्या होता था कि लड़का अगर अलग जाति का है प्लस में जो लड़की है वो अलग जाति की है, तो दोनों का, दोनों की विवाह पर सहमति नहीं थी परिवार वालों की, ठीक है। सहमति तब होती थी जब लड़का और लड़की क्या है दोनों एक ही परिवार से हो, ठीक है दोस्तों। तो इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा कि नहीं, दूसरी जाति में भी क्या है आ, विवाह करने की अनुमति होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर ये बात थी। और महिला शिक्षा पर, महिला शिक्षा आपको पता ही है, महिला आ, को पढ़ने का अधिकार होना चाहिए, ये सभी जो चीज़ों पर क्या है ये पक्ष लेते थे। और अस्पृश्यता और जाति भेद का आलोचक थे, ठीक है। जाति, जाति धर्म के बीच जो भी भेद किए जाते थे, अंतर किया जाता था, भेदभाव होता था, ठीक है, उन सब चीज़ों को क्या है ये ख़त्म करना चाहते थे, उसके आलोचक थे ये। यहाँ पर हम बात करते हैं सैयद अहमद खान की, तो इनकी भी भूमिका रही है। जैसे कि से, आ, सर सैयद अहमद खान समाज सुधारक थे। इन्होंने क्या किया था, इन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में जो है इन्होंने बहुत बड़ा महत्वपूर्ण योगदान दिया था। इन्होंने बहु विवाह प्रथा की निंदा की थी, ठीक है। बहु विवाह क्या होता है, बहु विवाह का मतलब होता है कि आ, या तो स्त्री या तो पुरुष, ठीक है, आ, दो विवाह कर लेते थे, आ, मतलब कि एक से अधिक, ठीक है, आ, पत्नी या पति कर लेते थे। जैसे कि मान के चलो अगर कोई पुरुष है तो वो क्या है, आ, पत्नी ज़्यादा रख लेते थे। फॉर एग्जांपल जैसे एक पुरुष एक महिला के साथ शादी करनी चाहिए तो वो ज़्यादा के साथ कर लेते थे। ऐसी फीमेल के साथ भी होता था, मेल के साथ भी। तो इन सब चीज़ों की क्या है, इन सब चीज़ों को बुरा मानते थे सैयद अहमद खान। और उन्होंने क्या है 1875 में अलीगढ़ के मोहम्मद आंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना की थी, ठीक है। यहाँ पर हम बात करते हैं सुधार आंदोलनों का महत्व।
अगर हम बात करें यहाँ पर इन आंदोलनों में क्या हुआ, लोकतांत्रिक बनाने, मतलब कि यहाँ पर बात क्या है, यहाँ पर बात है कि सुधार आंदोलन का महत्व। जैसे हम कोई काम करते हैं तो उसका महत्व क्यों है, ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे मैं आपको बताता हूँ कि हमें जो है सेहत को सुधारने, सुधारना क्यों चाहिए, क्या महत्व है उसका। तो उससे क्या है कि हम अपने डेली रूटीन के काम जो है उसमें ज़्यादा प्रोडक्टिविटी ला सकते हैं, और हमारा अगर अच्छा लाइफस्टाइल होगा, हेल्दी लाइफस्टाइल होगा, तो क्या है कि समझ रहे हो आप सभी चीज़ों में क्या है हमारा फोकस होगा, ये सारी चीज़ें होगी। तो सुधार आंदोलन का महत्व क्या था, मतलब क्यों इन्होंने जो है इतने सारे जो लोग जिनका हमने अभी जिक्र किया है, इतने सारे लोग जो है कि इन्होंने समाज से लड़ा और समाज से ऊपर उठकर बातें सोची, क्या महत्व था इसका। इसका महत्व ये था कि इन आंदोलनों ने क्या किया, लोकतांत्रिक बनाने, अंधविश्वास को दूर करने। सबसे इम्पोर्टेंट बात है यहाँ पर अंधविश्वास। लोग जो है उस समय के अंधविश्वास ही, अंधविश्वासी हुआ करते थे, किसी भी चीज़ को जो बहुत पुराने समय से चलती आ रही है उस चीज़ों पर विश्वास करते थे, उनको दूर करना इनका मेन मकसद था। प्लस में ज्ञान के प्रसार, ज्ञान नॉलेज जो वो सारी चीज़ें होती है, मतलब कि जागरूकता नहीं थी लोगों के अंदर, वो करते थे। आधुनिक दृष्टिकोण चाहते थे कि लोग क्या है थोड़े आधुनिक बने, चीज़ों को समझे कि कौन सी चीज़ होनी चाहिए, कौन सी चीज़ नहीं होनी चाहिए। प्लस में हिंदू समाज में सुधार आंदोलन, ठीक है, मूर्ति पूजा के अतिरिक्त, ठीक है, इन्होंने क्या किया यहाँ पर मूर्ति पूजा के अलावा सती प्रथा, जातिगत भेदभाव, इन्हीं सब चीज़ों का इन्होंने क्या है विरोध किया यहाँ पर। जातिगत भेदभाव अच्छा नहीं है, सती प्रथा अच्छी नहीं है। तो ये समाज के अंदर जो भी धार्मिक रिलेटेड कुरीतियाँ थी, जो भी चीज़ें अच्छी नहीं थी, उन चीज़ों के ऊपर उन्होंने क्या किया, फोकस किया और इन सभी चीज़ों को हटाने की कोशिश की। अब यहाँ पर बात आ जाती है कि जब इतनी सारी चीज़ें हो रही थी तो क्या सच में ये सब चीज़ें कामयाब हुई थी, और इसमें कमियाँ क्या थी, कौन सी कमजोरियाँ आ रही थी, किस कड़ी पे कमजोरी आ रही थी, क्या सीमाएँ थी, तो ये सारी चीज़ों की बात हम यहाँ पर कर लेते हैं। देखिए अगर हम बात करें यहाँ पर उन्नीसवीं शताब्दी के सुधार में, तो आंदोलन का जो उद्देश्य था वो भारत के अलग-अलग भागों में रहने वाले लोगों के सामाजिक, शैक्षिक, नैतिक स्तर को ऊपर उठाना था। तो यहाँ पर जो उनका मेन जो उद्देश्य था ना, वो क्या था कि लोगों को समझा सकें कि रियलिटी क्या है, उनको उनका जो स्तर है वो ऊपर कर सकें, ठीक है। यानी कि किसी चीज़ में क्या होता है, हम फंस के रह जाते हैं, अटक के रह जाते हैं, ठीक है, लेकिन उस स्तर को वहाँ से ऊपर उठाना, बोलते हैं ना एग्जाम्पल में कि हम इस चीज़ से ऊपर उठ चुके हैं। तो यही सारी चीज़ है कि जो बहुत पुराने समय से आ रही थी, जिसके पीछे आ, किसी बात की तर्क वितर्क हो, तो उन सब चीज़ों से लोगों को ऊपर उठाना, थोड़ा एडवांस करना, ये इनका मेन मोटिव था। लेकिन यहाँ पर आप इनका उद्देश्य समझिए, भारत के विभिन्न भागों में, ठीक है, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, भारत के विभिन्न भागों में ये सब चीज़ें पहुँची नहीं, यहाँ पर देखिए। लेकिन इसमें अलग-अलग प्रकार की परेशानियाँ आई। परेशानी क्या थी, जिसमें केवल अगर हम बात करें केवल आर्य समाज को छोड़कर, तो अन्य जितने भी सुधार थे ना, वो सभी सुधार आंदोलनों के क्षेत्र उच्च जाति तक ही सीमित रह गए, ठीक है। उच्च जाति का जो वर्ग होता है वहीं तक ये सारी बातें रह के ख़त्म हो गई, ठीक है। यानी कि मैं आपको बताता हूँ, जैसे मान के चलो बातचीत हुई और लोगों को यहाँ पर जागरूक करने की बात आई। तो जो ऊपर के लोग थे, उच्च जाति के वर्ग थे, वहाँ तक इनकी बात पहुँच जा पाई, ठीक है। लेकिन जो नीचे के लोग थे वो अभी भी इन सब चीज़ों से क्या है, आ, अभी भी इन सब चीज़ों से ज्ञात नहीं थे और वहाँ पर वो सारी चीज़ें अभी भी चल रही थी। इसके अलावा अगर एग्जांपल ले अभी तो अभी भी गांव के बहुत सारे, बहुत सारी ऐसे गांव हैं, ठीक है, जहाँ तक क्या है, जहाँ पर जागरूकता का अभाव है, तो वहाँ पर भी आप देखोगे तो थोड़ी-थोड़ी जो चीज़ें हैं वो अभी भी मौजूद हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा नहीं है, अब तो लोग वैसे भी ठीक हो रहे हैं, लेकिन फिर भी थोड़ी-थोड़ी जो चीज़ें हैं, जाति से संबंधित चीज़ें और बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो अभी भी थोड़ी-थोड़ी मौजूद हैं, पूरी तरह से ख़त्म नहीं हुई है। इसके अलावा अगर हम बात करें, अधिकतर आंदोलन तो शहरी क्षेत्र तक ही सीमित थे। यहाँ पर एक और बात है कि इनके जितने भी आंदोलन हुए थे, जितनी भी बातचीत हुई थी, वो क्या है, शहरी क्षेत्र में ज़्यादा प्रभाव पड़ा। जैसे अगर आप शहरी क्षेत्र की बात करते हो तो शहरी क्षेत्रों में क्या है, बिल्कुल मस्त है, कोई जुगाड़ नहीं, मतलब ये सारी चीज़ें आप कह सकते हो पूरा ही ख़त्म हो चुका है। जो बहुत ज़्यादा शिक्षित लोग हैं वो यहाँ तक कि दहेज भी नहीं लेते, ठीक है। तो उन सब चीज़ों को भी ख़त्म कर दिया है। और अगर हम ऐसी अगर हम बात करें वहाँ तक, गाँव तक, ठीक है, क्योंकि शहरी क्षेत्र तक ही सीमित था, तो गाँव में अभी भी सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। मतलब सारी चीज़ें नहीं होती, लेकिन कुछ कुछ चीज़ें जाति से संबंधित चीज़ें हो सकती है। ये जो विवाह था कि सेम जाति में होना है, तो सेम जाति में अभी भी गांव में आप देख सकते हो बहुत सारी जगहों पे है कि सेम जाति में विवाह होता है, अलग-अलग जाति में जो विवाह को गलत समझते हैं, तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये अभी भी होती है, क्योंकि शहरी क्षेत्र तक ही सीमित था और आम जनता इन आंदोलनों से अप्रभावित ही रही, ठीक है। तो जो आम जनता, जो नॉर्मल जनता है, मतलब इनकी जो बात है, इनकी जो आंदोलन है, इन्होंने जो आवाज़ उठाई वो सभी जगह नहीं पहुंचा, लेकिन फिर भी हमें इस चीज़ को समझना चाहिए कि यहाँ पर क्या है, शुरुआत हुई थी, ठीक है। तो शुरुआत होना ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ज़्यादातर जगह क्या है, ये सभी चीज़ें जो हैं ठीक हो चुकी है, ठीक है। शुरुआत होती है तभी क्या है, लोगों को बातें जो है वो थोड़ी-थोड़ी समझ में आती है। टेलीग्राम में आप ज्वाइन हो सकते हो, 9000 से प्लस बच्चे हो चुके हैं। बाकी कुछ पूछना है तो आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो। और यही बात थी, आपका जो यूनिट है कंप्लीट हो चुका है। वीडियो पसंद आ गए तो आप यहाँ पर लाइक कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कर देना, जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाएगी। धन्यवाद दोस्तों।